हे गाइस, आज हम गिरते हुए Market में कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जो ज़्यादा गिरावट भी नहीं होती है और जब Market ऊपर जाना स्टार्ट करता है तो अच्छा खासा मुनाफा भी होता है। मतलब कि वो स्टॉक अगर हम देखें तो आज तक वो स्टॉक केवल मुनाफा ही देता है, लॉस नाम की चीज़ नहीं है। तो वो है एक है मुथूट फाइनेंस और है एक है इसके साथ मन्नापुरम फाइनेंस। देखिए ये स्टॉक जो है थोड़ा स्ट्रक हो चुका है, ठीक है। अगर हम देखें तो ये ज़्यादातर चल नहीं रहा, ये लगभग 1000 के रेंज पे ही चल रहा। अगर आप लगभग वन मंथ से देखोगे तो स्टॉक ने कुछ भी नहीं किया, 1200 के लेवल में टू, टच किया था और इसका जो हाईएस्ट है 1200 ही है, अराउंड 1200 ही है। और ये स्टॉक उसके बाद देखिए केवल नीचे ही नीचे गिरना स्टार्ट किया। इसके पीछे वजह भी है, इसके पीछे वजह ये है कि गोल्ड का प्राइस आज भी गिर रहा, गोल्ड का प्राइस आज भी गिरा और ऐसे स्टॉक देखिए बहुत कम ही मिलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कभी ना लॉस देने वाला स्टॉक है, देख लीजिए धीरे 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 केवल आपको मुनाफा ही निकाल के देता है ऐसा स्टॉक। तो ये देखिए गोल्ड का प्राइस आपके सामने है, लेकिन देखिए अब जो गोल्ड का प्राइस गिर चुका है, गिर चुका, अब ये 50,000 का लेवल नहीं तोड़ने वाला, बिल्कुल नहीं तोड़ने वाला, क्योंकि अब जो है फेस्टिवल सीजन आने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं फाइव डेज़ में अगर मैं दिखाऊं तो यस्टरडे भी यहाँ पर देख सकते हैं केवल गिरावट ही गिरावट देखने को मिली और कुछ भी नहीं। अगर आप वन मंथ का डेटा देखना चाहते हो तो वन मंथ में भी देख सकते हो ऊपर नीचे ऊपर नीचे और फाइनली जो है गिरावट ही मेंटेन किया है स्टॉक ने। देख लीजिए ये जो है गोल्ड है, तो गोल्ड का जो अभी टाइम चल रहा है वो बिल्कुल सही नहीं चल रहा। देखिए जब कोविड नाइन्टीन आया था तो जितना गिरावट हुआ था उतना गिरावट अभी भी हो चुका है, उतना गिरावट अभी भी हो चुका है। लेकिन इतना याद रखिए फेस्टिवल सीजन आने ही वाला है और उस टाइम गोल्ड का प्राइस धीरे धीरे बढ़ेगा, क्योंकि अभी देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका है गोल्ड का प्राइस। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो मुथूट फाइनेंस गिर रहा ना, ये एक हमारे लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। और जिन्होंने अभी तक होल्ड किया ना, मैं उनको बोलूँगा होल्ड करने के लिए नुकसान तो आपको बिल्कुल नहीं होगा। देखिए ऐसे स्टॉक में मुझे नहीं लगता कि कभी लॉस भी होता है, कभी लॉस भी होता है। अगर मैं इसका सी ए जी आर बताऊँ, ठीक है, कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट अगर इसका देखना चाहते हो तो लगभग थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास है। थर्टी सिक्स परसेंट भाई, अगर थर्टी परसेंट अगर आपको मिल जाता है तो थर्टी परसेंट के हिसाब से अगर फाइव थाउजेंड रुपीज़ अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो लंबे समय में आप मतलब करोड़ों बना सकते हो, यहाँ पर करोड़ों बना सकते हो। उसी तरीके से इसका जो सी ए जी आर है वो थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास है। ई पी एस जो अर्निंग पर शेयर है वो एटी फाइव शेयर है, एटी फाइव परसेंट के आसपास है, ठीक है, एटी फाइव के आसपास। जितना बजाज फाइनेंस आपको निकाल के देता है, देखिए बजाज फाइनेंस भी एक बहुत बड़ी और दिग्गज कंपनी, उसी तरीके से ये कंपनी भी आपको निकाल के देती है। और इसका जो रिजर्व देखना चाहते हो तो ट्वेल्व थाउजेंड है, ट्वेल्व थाउजेंड मतलब कंपनी ने पहले से इतना कैश अपने पास रखा है जो कि आने वाले फ्यूचर कंडीशन को वो क्या कर सकती है, थोड़ा सा मेंटेन कर सकती है। और यहाँ पर देखिएगा तो रिटर्न ऑन इक्विटी पॉजिटिव है, रिटर्न ऑन एसेट पॉजिटिव है, रिटर्न ऑन कैपिटल यहाँ देख सकते हैं पॉजिटिव है। फिक्स एसेट में थोड़ा सा प्रॉब्लम आया है। और यहाँ पर देख सकते हैं ग्रोथ नाम की चीज़ में हर जगह कंपनी को लॉस आज तक हुआ ही नहीं, क्योंकि गोल्ड का प्राइस कभी नीचे जाता ही नहीं है और नीचे जाता भी है तो टेम्पररी जाता है। अब देखिए समझिए, जब गोल्ड का प्राइस जब नीचे जाता है तो मुथूट फाइनेंस को कैसे नुकसान होता है? मुथूट फाइनेंस का जो इन्वेंटरी है ना, जो इन्वेंट्री है ना, उसका प्राइस नीचे आ जाता है और उसके वजह से बजाज फाइनेंस को नुकसान होता है। लेकिन उल्टा अगर शेयर, अगर गोल्ड का प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट करता है ना, तो उसी तरीके से मुथूट फाइनेंस का स्टॉक में आपको दुगनी तेजी देखने को मिल जाएगी, चाहे Market में गिरावट हो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ देखिए ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन पॉजिटिव है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट पॉजिटिव है, नेट प्रॉफिट मार्जिन प्रॉफिट है। तो कंपनी ने प्रॉफिट ही प्रॉफिट दिया हर बार, और एक साल के अंदर ये कंपनी अपने आप को लगभग दो गुना या तीन गुना कर लेती है जितने भी गोल्ड वाले कंपनी होते हैं। और ये स्टॉक पब्लिक को तो मिला ही नहीं है, प्रमोटर्स के पास 73% है, चलिए 75% होना चाहिए, 73 बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा, ठीक है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 14% है, चला गया, सारा माल चला गया, ठीक है। म्यूचुअल फंड भी यहाँ पर देख लीजिए 6% के आसपास बताया जा रहा है। तो कहाँ बचा? कुछ भी नहीं बचा ना आप लोगों के लिए। देख लीजिए जनरल पब्लिक के लिए कितना बचा, लगभग 3% के आसपास है। वैसे भी अच्छे जो स्टॉक होते हैं वो पब्लिक को नहीं मिलते। अगर आप देख लीजिए हैप्पीएस्ट माइंड का जो आईपीओ था, कितने लोगों को अलॉटमेंट हुआ? नहीं हुआ ना। क्यों नहीं हुआ? तो जितने बड़े लोग होते हैं ना, जैसे कि मैं बता देना चाहता हूँ, ये फॉरेन इंस्टीट्यूशन है उनको मिल जाएगा, म्यूचुअल फंड है, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। तो इनको माल पहले मिलता है, समझ रहे हैं ना। और जो अदर जनरल पब्लिक आते हैं ना, जो बचा कुचा होता है वो दे देते हैं अच्छे वाले स्टॉक में। अगर अच्छा स्टॉक नहीं है तो पब्लिक को मिलेगा, यहाँ पर 40% मिलेगा, 50% मिलेगा, 60% मिलेगा। क्यों भाई? जाने दो, पब्लिक को उठाने दो माल, पब्लिक को लॉस होगा ऐसा। और इसके साथ एक और स्टॉक है जिसका नाम है मन्नापुरम फाइनेंस, ठीक है। देखिए ये मन्नापुरम फाइनेंस, ये दोनों स्टॉक है ना, अगर आपने खरीद रखा है तो मैं आपको बोलूँगा होल्ड करने के लिए ज़्यादा हिचकिचाइए मत, आप बस बिजनेस मॉडल को समझिए और कंपनी को समझिए। जब मैं अपने एफ एल इंडिया को बचाने के लिए एक साल रुक सकता हूँ, ठीक है, हालांकि जिनको जिनको बताया उनको नुकसान भी हुआ, क्यों? उन्होंने पेशेंस नहीं रखा, है कि नहीं। जब मैं एक साल रख सकता हूँ और मुझे आज के डेट में डबल से भी ज़्यादा मुनाफा हो रहा है, तो उसी तरीके से अगर आपके पास पेशेंस है तो पैसा तो आप बना लोगे, उसमें टेंशन की कोई बात नहीं है। तो अभी आप होल्ड कर सकते हो, ठीक है। और जैसे जैसे फेस्टिवल सीजन में गोल्ड का प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट होगा, देखिए गवर्नमेंट तो गोल्ड का प्राइस बढ़ाएगी, इंटरनेशनल Market में गोल्ड का प्राइस बढ़ेगा, जब गोल्ड का प्राइस तो ऊपर जाना ही जाना है, ये तो मतलब 100% तय है, आज नहीं तो कल। और उसके बाद फिर मुथूट फाइनेंस कहाँ जाएगा वो तो आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है। तो ऐसे स्टॉक में नज़र रखिए, फोकस रखिए, अच्छा खासा पैसा बनेगा, थोड़ा बस टाइम लगेगा। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो आप अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में ओपन करके दिया जा रहा है, बिल्कुल सही है, डीमेट अकाउंट फ्री में, प्लस में आपको धीरे धीरे नॉलेज भी मिल जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है, ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ रहता है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है, ये एंजल का ग्रुप है, कौन सा स्टॉक खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future option, stop loss, target वगैरह, वो सब आपको वही लोग बताते हैं। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में आपको वो ऐड करेंगे। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।